हाय फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel agriculture tricks by N.K में हार्दिक स्वागत करते हैं। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि Agriculture supervisor का एग्जाम है वो आपका 4 फरवरी को होने वाला है और अपन उसको मद्देनजर रखते हुए अपन प्रीवियस क्वेश्चन पेपर अपन सॉल्व कर रहे थे। तो आज इसी कड़ी के अंतर्गत मैं लेके आया हूँ आपका कृषि पर्यवेक्षक का जो दो दो हज़ार अठारह के अंतर्गत जो कृषि विश्वविद्यालय कोटा के द्वारा एग्जाम आयोजित करवाई गई थी उसका ओल्ड पेपर है। तो I hope आप सभी लोगों को पता होगा कि जो जितने भी ओल्ड पेपर है वो आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट है अभी इसी टाइम पे देखने के लिए। तो उसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए मैं आप लोगों के लिए ये पेपर लेके आया हूँ। ये वीडियो काफ़ी शानदार होने वाला है और आपको यहाँ से पता भी चलेगा कि अपन कितने टेस्ट सॉल्व कर चुके हैं और वहाँ पे कितने क्वेश्चन आपके रिपीट हुए हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं विदाउट किसी टाइम वेस्ट के। तो आज का पेपर रहेगा अपना कौन सा रहेगा, कृषि पर्यवेक्षक भर्ती 2018 का जो कृषि विश्वविद्यालय कोटा के द्वारा लिया गया था। चलिए नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन की। जो फर्स्ट क्वेश्चन आता है वो आता है क्षणिक शब्द में प्रत्यय है, तो एक प्रत्यय है, अक प्रत्यय है, एक प्रत्यय है या क प्रत्यय है। तो इसका राइट आंसर के बाद बात करेंगे। जो क्षणिक में जो प्रत्यय लगा हुआ है वो क्षण के अंतर्गत क्या लगा हुआ आपका, एक प्रत्यय लगा हुआ है और ई भी कौन सा आपका छोटा है, तो छोटा एक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है आपका राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन के अपन बात करें तो शब्द युग्म बताना है अभिराम और अविराम का इसका सही अर्थ क्या होगा। तो अभिराम का मतलब भारी होता है और अविराम का मतलब सुंदर होता है। निरंतर या भारी या गतिशील या निरंतर या सुंदर या निरंतर होता है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे जो अभिराम होता है यानी कि जो आपके सामने अभिराम दिया गया है इसका अर्थ होता है आपका वो होता है सुंदर। अभिराम का अर्थ होता है सुंदर और अविराम यानी कि जिसमें विराम नहीं हो वो उसका मतलब होता है निरंतर। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे। दिमागी गुलामी रचना किसने की थी? जो दिमागी गुलामी थी इसकी रचना किसने की थी? तो जो आपके राहुल सांकृत्यायन थे उनके द्वारा, जाबिर हुसैन के द्वारा, चंद्रकांत देवताले के द्वारा या राजेश जोशी के द्वारा की गई थी। तो इसका जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो आपके जो राहुल सांकृत्यायन है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें, मुझे यहाँ से मुझे यहाँ सोया नहीं जा सकता, इसमें वाच्य है, तो कौन सा वाच्य है? कृतवाच्य है, क्रमवाच्य है, भाववाच्य है या सामान्य वाच्य है? तो इसका राइट आंसर की अपन बात करेंगे वो कौन सा हो जाता है आपका भाववाच्य है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है राइट आंसर हो जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, मुझे रोज जल्दी जाना पड़ता है, तो वाक्य में क्या वर्ती है? तो इसमें क्या कहना चाहता है, समानार्थक वर्ती है, संकेतार्थक वर्ती है, इच्छा वर्ती है या बाध्यता वर्ती है। तो इसका जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो कौन सा हो जाएगी कि बाध्यवर्ती है। तो आपको पता ही होगा कि अगर रोज आना है तो वह किसी चीज़ के लिए बाध्य हो जाता है। ये ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है राइट आंसर हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे, अतिथि का सही पर्यायवाची शब्द है। तो अतिथि का जो पर्यायवाची होगा वो क्या होगा? गृह स्वामी होगा, ग्राहकगत होगा, अनुग्रहण होगा या स्वयंमेव होगा। तो इसका जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो क्या होगा? गृह आगत, यानी कि जो गृह आगत यानी कि जो घर आता है उसे अपन क्या कहते हैं? अतिथि कहते हैं। और अतिथि के लिए वन वर्ड यूज किया जाता है, उसके लिए अपन देखी जाए तो उसके लिए क्या आता है आपका, जिसके आने की तिथि निश्चित ना हो उसे अपन क्या कहते हैं? अतिथि कहता है। और इसके अलावा एक और क्वेश्चन बनता है आपका, अतिथि का विलोम क्या होता है? तो वो होता है अतिथेय, है ना, अतिथेय। अतिथेय क्या होता है इसका आपके विलोम शब्द हो जाता है अतिथि का। तो इसका विशेष रूप से ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से आपका क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे, जो आपका भूदान शब्द में उसमें कौन सा समास है? तत्पुरुष है, अव्ययभाव है, कर्मधारय है या द्वंद्व समास होता है। तो इसके जब राइट आंसर की बारे में बात करेंगे तो वो क्या हो जाएगा आपका? तत्पुरुष समास हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर निकल के आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, गात शब्द का अर्थ क्या है? धूल है, हँसी है, शरीर है या मुस्कुराहट होता है। तो गात होती है ना, उसका सही मायने के अंतर्गत अर्थ देखा जाए तो वो क्या होता है आपका? शरीर हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, वह है अभी आया है, तो वाक्य काल कौन सा है? तो सामान्य भूतकाल है, सॉरी सामान्य भूत, आसन्न भूत या संदिग्ध भूत या अपूर्ण भूत। तो वह अभी आया है, तो इसके अंतर्गत जब राइट आंसर की बात की जाएगी वो आसन्न भूत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर निकल के आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सूर्य पढ़ रहा है, तो वाक्य कौन सा पक्ष में है? तो जो सात तक बोधक होता है वो है, आरंभ बोधक है वो है, आवर्ती मूलक है या अभ्यास संबोधक होता है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करें, जो सूर्य पढ़ रहा है, तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो जो सात सत्य बोधक होता है तो वो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, अब फ्रेंड्स आप ऐसा सोच रहे होंगे कि ये अजीब अजीब से थोड़े क्वेश्चन कैसे देखने को मिल रहे हैं। यूनिवर्सिटी के अंतर्गत कुछ क्वेश्चन अलग भी दे दिए जाते हैं, लेकिन जो आपका R S S M B board के द्वारा एग्जाम होगा उसके अंदर अकॉर्डिंग टू सिलेबस ही आपको पेपर देखने को मिलेगा और इससे थोड़ा पेपर होता है वो आपका इजी लेवल का आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, निम्न में से रूढ़ शब्द कौन सा है? तो रूढ़ शब्द कौन सा है? समतल है, जलज है, पंकज है या पुस्तक है। तो इसको जब बात की जाएगी कि रूढ़ शब्द की, तो वो कौन सा हो जाता है? आपका पुस्तक हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े, थाली का बैंगन मुहावरे का अर्थ क्या है? कि थाली का बैंगन होना, इसका अर्थ क्या होता है? सिद्धांत युक्त होना या सिद्धांतशील होना या सिद्धांतहीन होना या सिद्धांतवादी होना। तो I hope आप सभी लोगों को पता ही होगा कि जो थाली का बैंगन होता है उसका मतलब क्या होता है? जो सिद्धांतहीन होता है, जिसके कोई सिद्धांत नहीं होते, उसको कहते हैं कि ये तो थाली का बैंगन है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर निकल के आता है।
ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्या हो गया, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें कि काम कौन सा शब्द है, तो काम कौन सा शब्द आपका तत्सम है, तद्भव है या देशज है या विदेशी है। तो जब इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे कि जो काम शब्द होता है वो आपका कौन सा होता है, तद्भव शब्द होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करूँ बुधारू का सही संधि विच्छेद होगा तो बुध प्लस आरो होगा, भ्रूब प्लस उधारो होगा या भू प्लस उधारो होगा या भू प्लस धारू होगा। तो जब इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, भू प्लस उधारू हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे कि काल सूर्य के रथ पहिए के ज्यों अड़े टूटकर बिखर गए हो देशों दिशों में, यानी कि काल सूर्य के रथ पहिए जो अरे टूटकर बिखर गए हो दसों दिशाओं में, तो इसका कौन सा अलंकार है? तो वो कौन सा है, मानवीकरण अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार है, जो भ्रांतिमान अलंकार है या रूपक अलंकार है। आपके सिलेबस के अंतर्गत अलंकार नहीं दी गई है, लेकिन यूनिवर्सिटी के अंतर्गत कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। इसका राइट आंसर की बात करेंगे रूपक अलंकार होते हैं। तो ऐसे पेपर देखकर आपको भ्रमित नहीं होना है, आपको अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है। और अपन बात करेंगे, ये अपन पेपर की बात करें, या आपका कृषि प्रवेश का पेपर कृषि विश्वविद्यालय कोटा के द्वारा 2018 में लिया गया था, अपन उस पेपर को आज सॉल्व कर रहे हैं। तो अब बात करते हैं आपके हिंदी के कंप्लीट हो चुके हैं पंद्रह क्वेश्चन, अब जीके की बात करते हैं। और फ्रेंड्स अपन ज़्यादा डिस्क्राइब नहीं करने के बजाय अपन जल्दी से जल्दी पेपर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ताकि आप 40 मिनट के अंतर्गत 100 क्वेश्चन सॉल्व कर सको। अगर आप 100 क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि हाँ प्रोडक्टिविटी निकली है। अगर अपन बात करें कि एक घंटे के अंतर्गत अपन क्वेश्चन करें बीस ही, तो वो कोई मतलब वाली बात नहीं है, क्योंकि आपके पास में भी अभी टाइम नहीं है। तो अपन बात करेंगे जल्दी से जल्दी क्वेश्चनों को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, बस ताकि इतना लग जाए आपको कि, कि कहाँ से क्वेश्चन पूछा जा रहा है और कैसे कैसे किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो अपना मोटो है कि आपकी सक्सेस कैसे भी हो, है ना, तो अपन उसको मद्देनजर रखते हुए अपन कम टाइम के अंतर्गत ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। चलिए अपन बात करें आगे, मोटा राजा के नाम से किसे विख्यात है? जसवंत सिंह है, मालदेव है, उदय सिंह है या चंद्रसेन है? तो मोटा राजा के नाम से प्रसिद्ध है वो आपके कौन हो जाते हैं, मालदेव हो जाते हैं। काफ़ी ईजी सा क्वेश्चन है, ये पहले भी रिपीट हो चुका है। और सॉरी, आपका कौन सा होता है मोटा राजा, कौन सा होता है आपका उदय सिंह होता है, है ना, मालदेव नहीं होता, आपका उदय सिंह हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए अब राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी। तो अपन जल्दी जल्दी अब क्वेश्चनों की बात करते हैं। वीर विनोद के लेखक कौन है? तो श्यामल दास है, चंद्रबरदाई है या चुंडामन है या जो आपका दयाल दास है। तो इसके वीर विनोद की अगर बात की जाएगी तो उसके लेखक कौन थे आपके, श्यामल दास थे। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करूँ, जयपुर नगर की स्थापना की, की गई थी, तो जो जयपुर नगर की स्थापना की गई थी वो आपके सत्रह सौ सत्ताईस के अंतर्गत की गई थी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। क्योंकि कोई इजी क्वेश्चन है उसको अपन ज़्यादा डिस्क्राइब करें कोई मतलब वाली बात नहीं है ना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, अब जैसे मालदेव का जन्म हुआ था तो आई होप आप आधे से ज़्यादा विद्यार्थियों को तो पता ही होगा कि मालदेव का जन्म हुआ था वो 1511 के अंतर्गत हुआ था। तो अपन यहाँ से सन देखते ही पता चल रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, सामरी एवं कोशिया का उदाहरण है, तो चीनी का है, नमक का है, अफीम का है या ऊन का है। तो राइट आंसर की जब अपन बात करेंगे तो उसके अंतर्गत क्या हो जाता है, जो नमक होता है उसका उदाहरण होता है सामरी और कोशिया होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, कालीबंगा सभ्यता किस नदी के तट पर स्थित है। तो अपन इस क्वेश्चन की पहले बात कर चुके हैं, तो आपको पता ही है जो घग्गर नदी है उसके नदी के तट के ऊपर आपकी जो कालीबंगा सभ्यता है वो स्थित है। और जो आपकी घग्गर नदी है तो ये आपके कहाँ पे है, तो ये हनुमानगढ़ और गंगानगर के अंतर्गत बहती है आपके, और हनुमानगढ़ के अंतर्गत ये आपकी कालीबंगा सभ्यता स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, नर नरहड़ दरगाह स्थित है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको स्टार लगा लीजिएगा, है ना। तो अपन बात करें कि जो झुंझुनू में है, जयपुर में है, सीकर में है या जालोर में है, तो जो नरहड़ की दरगाह है वो आपके कहाँ पे है, आपके झुंझुनू के अंतर्गत हो जाती है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास में, जो जसनाती संप्रदाय से संबंधित नृत्य है। तो जसनाती संप्रदाय से संबंधित जो नृत्य है वो कौन सा है, ढोल नृत्य है, बम नृत्य है, अग्नि नृत्य है या घूमर नृत्य है। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो आपको पता होगा जो जसनाती संप्रदाय के लोग हैं वो कौन सा नृत्य करते हैं, वो आपके अग्नि नृत्य हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर निकल के आता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, कांवड़िया पंथ की स्थापना किसने की, तो ये क्वेश्चन तो अपन कल भी सॉल्व किया था। तो मैंने बताया था कि कांवड़िया पंथ की स्थापना किसने की थी, वो आपके बाबू बाबा रामदेव जी ने की थी। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, स्वतंत्रता के पश्चात आहड़ सभ्यता का उत्खनन किसके निर्देशा में हुआ, तो किसके निर्देश में हुआ था आपके जो आहड़ सभ्यता थी उसका उत्खनन, तो वो किसके, एच डी सांकलिया के, गोपीनाथ शर्मा के, अमलानंद घोष के या आर सी अग्रवाल के। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो कौन थे आपके, गोपीनाथ शर्मा थे। बाकी इसके बारे में जो सर्वप्रथम उत्खनन किया था वो अक्षय कीर्ति व्यास ने किया था, आपको पता ही होगा। और उसके बाद में जो किया था तो आर सी अग्रवाल ने, यानी उन्नीस सौ छप्पन में आर सी अग्रवाल को किया गया था उत्खनन हुआ था। उन्नीस सौ इकसठ बासठ में जो एच डी सांकलिया थे उनकी देखरेख में उत्खनन हुआ था। तो इसको भी आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो राजस्थान का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल लगभग कितने किलोमीटर में है, तो आपका दो लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस है, तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस है, चार लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस है, पाँच लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस है। तो I hope आपको पता ही होगा कि राजस्थान का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है आपका, तो तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे क्या हो जाता है आपका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट आंसर की बात करिए, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बात करिए, भरतरी का मेला संबंधित है। तो भरतरी का मेला कहाँ लगता है आपका, जयपुर में लगता है, भरतपुर में लगता है, बीकानेर में लगता है या अलवर के अंतर्गत लगता है। तो I hope आप सभी लोगों को पता होगा जो भरतरी जी का मेला लगता है वो आपके अलवर के अंतर्गत लगता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। बात करें कि राजस्थान सॉरी स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजपूताना में कितनी रियासतें थी, तो सत्रह थी, अठारह थी, उन्नीस थी या बीस थी? तो मैंने बताया था आपको, कल भी अपन पेपर सोल्व किया था तब कि जो स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजपूताना में जो आपकी रियासतें थी तो वो आपकी कितनी थी? उन्नीस रियासतें थी। कितनी थी? उन्नीस रियासतें थी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। लेकिन पिछले पेपर में अपने ठिकाने पूछे गए थे तो मैंने भी बताया था कि आपके तीन ठिकाने थे, तो तीन ठिकाने थे और उन्नीस रियासतें थी। ये क्वेश्चन आपका क्या है कि कोटा के अंतर्गत भी अब रिपीट हुआ है। इसके अलावा जो आपकी उदयपुर, उदयपुर यूनिवर्सिटी के द्वारा जो दो हज़ार तेईस के अंतर्गत पेपर लगा था उसमें भी ये रिपीटेड क्वेश्चन है। तो आपको पता ही है कितने क्वेश्चन आपके ऐसे रिपीट हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें कि जो आपका एकीकरण था आपका राजस्थान का वो कब संपन्न हुआ था? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ अट्ठावन। तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा कितना इजी सा क्वेश्चन है कि जो आपके एकीकरण था उस वो आपका एकीकरण संपन्न हुआ था वो उन्नीस सौ छप्पन को हो गया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें नरसिंह जी रो मायरो किसके द्वारा ग्रंथ रचित है? तो जो नरसिंह जी का मायरा है ये किसके द्वारा रचित है? नरसिंह मेहता के द्वारा, मीरा के द्वारा, दादू दयाल के द्वारा, धन्ना जी के द्वारा रचित है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो कौन हो जाती है आपकी मीराबाई के द्वारा आपके ये नरसिंह जी रो मायरो रचित ग्रंथ है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें कि महाराणा कुंभा के पिता का नाम क्या था? तो सांगा था, उदय सिंह था, मोकल था या हमीर था? तो आई होप आप सभी लोगों को पता ही होगा कि जो महाराणा कुंभा थे उनके पिता का नाम क्या था? आपके मोकल था। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें चित्रकला की मारवाड़ शैली का अन्य नाम है। तो मारवाड़ शैली का अन्य नाम क्या है चित्रकला की? तो बीकानेर शैली है, किशनगढ़ शैली है, जोधपुर शैली है या जयपुर शैली है? तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो जो आपकी मारवाड़ शैली है वो किसको कहा जाता है? आपके जोधपुर शैली को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें कि गढ़ के नाम से विख्यात दुर्ग है, तो तारागढ़ है, कुंभलगढ़ है, चित्तौड़गढ़ है या नाहरगढ़ है? तो गढ़ के नाम से जो आपका विख्यात दुर्ग है तो वो कौन सा हो जाता है फ्रेंड्स? तो आपको पता होगा जो तारागढ़ है वो गढ़ के नाम से विख्यात है, और वो भी कौन सा? आपका अजमेर वाला। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। तारागढ़ आपका एक अजमेर में है और एक दूसरा तारागढ़ का है, वो आपको कमेंट बॉक्स के अंतर्गत बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लूनी नदी का उद्गम स्थल माना जाता है। तो लूनी नदी का कितना बार रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन, तो अब मैंने पहले भी आपको सोल्व करवा चुका हूँ। तो शिवालिक पहाड़ी से हुआ है, आना सागर से हुआ है, खमनौर की पहाड़ी से हुआ है, विंध्याचल पर्वत से हुआ है। तो लूनी नदी का जो उद्गम माना जाता है तो वो कहाँ से माना जाता है? जो आना सागर है तो वहाँ से माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें जो मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना है वो कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ अठारह, उन्नीस सौ बयालीस। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो उन्नीस सौ अड़तीस के अंतर्गत जो आपके मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना हुई थी। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें जयपुर के कछवाहा वंशों की आराध्य देवी कौन थी? तो वो कौन थी? केवला देवी थी, आई माता थी, शीला देवी थी या जीर्ण माता थी? तो आपकी आराध्य देवी की बात की जाए तो वो कौन सी थी? आपकी शीला देवी थी। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर निकल के आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें निम्न में से गागरोन के राजा कौन थे? तो जो गागरोन के राजा थे वो कौन थे आपके? जो वो पहले तो राजा थे और फिर बाद में आपके संत बन गए थे। तो वो धन्ना जी थे, पीपा जी थे, रैदास जी थे या दादू दयाल जी थे। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो कौन थे? आपके पीपा जी है। जो संत पीपा जी थे वो पहले एक राजा थे और फिर बाद के अंतर्गत आपके संत बन गए थे। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें 1927 में गंग नहर का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड इरविन के द्वारा, लॉर्ड हेस्टिंग के द्वारा, लॉर्ड मिंटो के द्वारा, लॉर्ड वेवलिंग के द्वारा। जिसके जब राइट आंसर की बात करेंगे, जो लॉर्ड इरविन थे उनके द्वारा 1927 में गंग नहर का उद्घाटन किया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि अरावली श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अरावली श्रृंखला की जो सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है? गुरु शिखर है, खो है, रघुनाथगढ़ है या हर्षनाथ है? तो आपको पता होगा जो अरावली श्रृंखला है उसकी सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है वो कौन सी हो जाती है? आपकी गुरु शिखर हो जाती है। और इसकी जो ऊंचाई है वो मैं चार से पाँच बार बता चुका हूँ आपको, तो कमेंट बॉक्स में बतानी है कि गुरु शिखर की ऊंचाई है वो कितनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जो फतेह सा फतेह सागर झील है वो कहाँ स्थित है? अजमेर में है, जयपुर में, उदयपुर में या जोधपुर में है? तो इसका जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे, जो फतेह सागर झील है वो आपकी उदयपुर के अंतर्गत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पफीनेस यानी खोखलापन आपका दैहिक विकार किसमें पाया जाता है? पत्ता गोभी, टमाटर, गाजर या फूल गोभी? तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा जो पफीनेस पाई जाती है तो वो आपके फूल गोभी के अंतर्गत पाई जाती है। जो खोखलापन हो जाता है वो फूल गोभी के अंतर्गत हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, निम्न में से कौन सी सब्जी में सबसे ज़्यादा लवण सहनशील कर सकती है? तो टमाटर है, सॉरी मटर है, आलू है, पत्ता गोभी है या पालक है। तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा जो लवण सहनशील सब्जी की बात की जाए तो वो कौन सी हो जाती है? आपकी पालक हो जाती है, स्पेंच हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, क्षारीय मृदाओं को सुधारने के लिए मृदा सुधारक का उपयोग किया जाता है। तो अपन बात करें कि क्षारीय मृदाओं को सुधारने के लिए अपन क्या करेंगे? गंधक का यूज़ करेंगे, सॉरी गंधक का अम्ल का यूज़ करेंगे, गंधक का यूज़ करेंगे, पायराइट्स का यूज़ करेंगे या जिप्सम का यूज़ किया जाता है। इसके इसके राइट आंसर की जब अपन बात करेंगे तो वो क्या हो जाता है? आपका जिप्सम का यूज़ हो जाता है। अगर क्षारीय भूमियों को सुधारने के लिए अपन यूज़ करते हैं वो अपन जिप्सम का यूज़ करते हैं, और अम्लीय मृदाओं को सुधारने के लिए अपन चूने का यूज़ करते हैं, है ना। अम्लीय मृदाओं को सुधारने के लिए अपन चूने का यूज़ करते हैं और क्षारीय मृदाओं को सुधारने के लिए अपन जिप्सम का यूज़ किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। तो आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन या प्रश्नोत्तरी है वो अच्छी लग रही है, तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आती है कि सेब किस फल की किस्म है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है बच्चों के मन के अंतर्गत कि जो सेब है वो किसकी किस्म है? आड़ू की है, नाशपाती की है, सेब की है, बेर की है? तो आई होप आप सभी लोगों को पता ही होगा। तो ये जो सेब है वो आपकी किसकी किस्म हो जाती है? बेर की हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। काफ़ी बच्चे सेब को सेब के अंतर्गत करके आ जाते हैं, तो उनका विशेष ध्यान रखना है। जो सेब है वो आपकी किसकी है? बेर की किस्म हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आपका काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है कि पाले की स्थिति में कितने प्रतिशत गंधक के घोल का छिड़काव करके फसल को बचाया जा सकता है? तो zero point एक परसेंट, जीरो पॉइंट जीरो पाँच परसेंट या जीरो पॉइंट पाँच परसेंट या एक पॉइंट जीरो परसेंट का छिड़काव किया जाता है। इसके अंतर्गत अगर एक और अपन ऑप्शन की जब बात करें तो आपके सामने एक ऑप्शन और देखने को मिल जाए जीरो पॉइंट जीरो वन परसेंट। तो सबसे बड़ा कन्फ्यूजन बच्चों के मन के अंतर्गत यही रहता है कि एक परसेंट और जीरो पॉइंट एक परसेंट के अंतर्गत। तो आपको विशेष याद रखना है फ्रेंड्स कि जीरो पॉइंट वन परसेंट का छिड़काव अपन पाले से बचाने के लिए गंधक का छिड़काव यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो 0.1 वाला भी ऑप्शन आए तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, तो आपको कितना करना है, 0.1% का आपके गंधक का घोल का छिड़काव किया जाता है। अगर आपको इजी क्वेश्चन अगर गलत हो रहे हैं ना तो आप कंपटीशन से बाहर हो जाओगे फ्रेंड्स। तो आपको ऐसे इजी क्वेश्चनों को कभी भी गलत नहीं करना, क्योंकि काफ़ी विद्यार्थियों के मैं देखता हूँ कि इजी क्वेश्चन ज़्यादातर गलत हो जाते हैं। कई बच्चों के मन के अंतर्गत क्या होता है कि जो एग्जाम टाइम होता है वो प्रेशर के अंतर्गत आके जो इजी क्वेश्चन होते हैं उनको गलत कर बैठते हैं, और फिर वो क्या है कि अपने जो लक्ष्य है या जो अपना टारगेट है उससे वो दूर हो जाते हैं, बिछड़ते जाते हैं। तो अपने को ऐसा नहीं करना है, आराम से जितने हो उतने अपने को क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा सोल्व करने हैं, ज़्यादा गाइडों के पीछे नहीं, जितने क्वेश्चन सोल्व कर लिए उनको बार बार रिपीट करना है कि आपके वो क्वेश्चन दोबारा भी रिपीट या सॉरी गलत ना हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद बात करें, उत्तरी भारत में अंगूर की संदाई या प्रूनिंग की उचित समय कौन सा है। तो अंगूर की जो प्रूनिंग की सिस्टम है वो आपको अच्छे से देख के जानी है, एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट वहाँ से आपको देखने को मिलेगा। तो बात करेंगे दिसंबर जनवरी में करते हैं, जून में करते हैं, मार्च में करते हैं, अक्टूबर में करते हैं। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे कि जो आपके अंगूर की संदाई है जो उत्तर भारत में की जाती है वो दिसंबर से जनवरी के अंतर्गत की जाती है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, सीढ़ीनुमा वृक्षारोपण आमतौर पर प्रयोग किया जाता है तो पहाड़ी क्षेत्रों में किया जाता है, शहरी क्षेत्रों के नज़दीक किया जाता है, जहाँ पर ज़मीन महंगी हो वहाँ किया जाता है, या भारी मृदा के अंतर्गत किया जाता है। तो जो सीढ़ीनुमा वृक्षारोपण किया जाता है वो आपके कहाँ किया जाता है, आपके जो पहाड़ी क्षेत्र होते हैं वहाँ पर किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भैंस के मांस को किस नाम से पुकारते हैं। तो मैंने सभी के मांस आपको पहले भी बता चुका हूँ, तो आई होप ऐसे क्वेश्चन आपके गलत नहीं होने वाले। तो भैंस का मांस होता है वो उस किस नाम से जाना जाता है, उसे केरा बीफ के नाम से जाना जाता है। अब बात करेंगे कि बफन पढ़ा होगा आपने, है ना। तो बफन भी होता है जो आपकी जो जलीय भैंस होती है उसको बफन कहते हैं, है ना। और जो दलदली भैंसें होती है उसके मांस को क्या कहते हैं, केरा बीफ कहा जाता है। तो इसे विशेष रूप से ध्यान रखना कि बीफ नाम देकर आप कहीं ऐसे सोचो कि ये गाय का ही है, नहीं नहीं, केरा बीफ किसका है, आपका भैंस का मांस हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। तो जितने भी डाउट है वो अभी क्लियर कर लेना फ्रेंड्स, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अपन बात करेंगे, खड़ी फसल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा प्रति भूमि की तुलना में कितना गुने अधिक पाई जाती है, एक गुना पाई जाती है, पाँच गुना, दस गुना या पंद्रह गुना। तो अगर बात की जाए कि जो खड़ी फसल होती है उसके अंतर्गत प्रति भूमि की तुलना में लगभग दस गुना ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है, इसका विशेष रूप से ध्यान रखना है ना। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, आपका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, माइकोराइजा मृदा में किस तत्व की उपलब्धता को बढ़ाता है। तो माइकोराइजा है वो आपका नाइट्रोजन को बढ़ाता है, फास्फोरस को, जस्ते को या कैल्शियम को बढ़ाता है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो आपको पता होगा कि जो माइकोराइजा है वो सामान्यतः क्या करता है, आपका फास्फोरस का उपलब्ध करवाने का कार्य करता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, राजस्थान सरकार द्वारा अभी हाल ही में नींबू वर्गीय फलों पर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस कहाँ पर स्थापित किया गया है। तो नींबू का जो नींबू वर्गीय फल है उनका सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है वो आपके गंगानगर में है, भीलवाड़ा में है, उदयपुर में है, कोटा में है। तो आपको पता ही होगा जो नींबू वर्गीय फलों का सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है वो आपका नांता कोटा के अंतर्गत स्थित है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे, मीठे दही में अम्लता प्रतिशत कितनी होती है? जो मीठा दही होता है उसमें अम्लता प्रतिशत कितनी होगी? Zero point six zero percent, zero point five five percent, zero point seven zero percent, zero point six six five percent होगी। तो इसकी जब राइट आंसर के अपन बात करेंगे, जो मीठा होता है, मीठा अम्लीय दही होता है, उसके अंतर्गत जीरो पॉइंट सिक्स जीरो प्रतिशत आपके क्या होगी, अम्लीयता प्रतिशत होती है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे, ये देखिए गौ पशुओं का टेम्परेचर है, ये आपके अभी जोबनेर के अंतर्गत भी पूछा गया है, ये कोटावाली में पूछा गया है और यहाँ से क्वेश्चन आने की आपकी संभावना हंड्रेड परसेंट है। गौ पशुओं का सामान्य तापमान होता है वो कितना होता है, तो यहाँ पे आपका डिग्री सेंटीग्रेड के अंतर्गत दिया गया है उनचालीस से चालीस डिग्री सेंटीग्रेड, अड़तीस से उनचालीस डिग्री सेंटीग्रेड, चालीस से चालीस पॉइंट जीरो से लेकर चालीस पॉइंट दो डिग्री सेंटीग्रेड, अड़तीस से आपके चालीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो आई होप आपको पता होगा कि छत्तीस से उनचालीस डिग्री के अंतर्गत, यानी कि सॉरी अड़तीस से उनचालीस के लगभग आपके अकॉर्डिंग टू ऑप्शन जाए, है ना, तो वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। आपको इसके अलावा फ़ारेनहाइट के अंतर्गत भी आपको ध्यान रखना है कि जो गाय पशु होती है उसके अंतर्गत लगभग 102 के लगभग आपका क्या पाया जाता है, डिग्री फ़ारेनहाइट के लगभग आपका जो टेम्परेचर होता है वो होता है। तो 101 या 102 के लगभग आपको देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे, बीज उत्पादन हेतु टमाटर की किस अवस्था में तोड़ा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो अगर बीज उत्पादन करना है आपको, सीड प्रोडक्शन करना है, तो उसके लिए आप ऐसे बताओ कि टमाटर को कब तोड़ाई करोगे? तो हरी अवस्था में, रंग बदलने की अवस्था में, ये रंग बदलने की अवस्था होती है। और नेक्स्ट बात करें लाल पकी हुई अवस्था में या अधिक पकी हुई अवस्था में, तो जो रंग बदलता है, है ना, उसे अपन फॉर्मेटिंग भी कहते हैं ना, या फॉर्म चेंज हो जाती है इसके अंतर्गत, तो फॉर्मेटिंग अवस्था भी इसे कहा जाता है। तो अब बात करेंगे इसके राइट आंसर की, अगर आपको बीज उत्पादन करना है तो आप कब उसकी हार्वेस्टिंग करोगे? तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे जो अधिक पका हुआ होता है, तो आपको ज़्यादा पका हुआ होगा तो उसके अंतर्गत आपके सीड प्रोडक्शन आसानी से किया जा सकता है। उसमें एसिड डाल के और उससे के अंतर्गत क्या होता है कि आगे की प्रोसेस करके और उससे सीड अलग कर लिए जाते हैं। तो वो प्रोसेस होती है आपके अधिक पके हुए में, जो एकदम रेड होते हैं, एकदम पके हुए होते हैं। अगर बात करेंगे कि जो अपन रंग बदलने की अवस्था होती है, तो अपन अगर दूर एक्सपोर्ट कर रहे हैं ना, ज़्यादा दूरी पर अगर भेज रहे हैं, तो अपन क्या करेंगे, रंग बदलने की अवस्था पर अपन क्या करते हैं, इसको भेजते हैं। और अगर बात करें कि जो लाल पकी हुई अवस्था होती है उसको अपन क्या करते हैं, मार्केट में भेज देते हैं। इसके अलावा बात करें हरी पकी हुई अवस्था, तो उसके अंतर्गत तो फॉर जो आपका रंग बदलने की अवस्था होती है उससे पहले ही हरा ही रहता है, तब तो अपन तुड़ाई भी नहीं करते हैं। लेकिन हल्का हल्का अगर हरा होता है तभी भी अपन तोड़ के उसको रख लेते हैं, ताकि मार्केट के अंतर्गत आप भेजते रहते हो तो वहाँ पर आपका उसका कलर चेंज होता रहता है और वो पकता रहता है धीरे धीरे। तो अपन ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे कि पौधे में गतिशीलता के आधार पर अत्यधिक गतिशील तत्व है। तो गतिशीलता के आधार पर पौधे के अंतर्गत बताना है, सोइल के अंतर्गत अलग से पूछा जाता है, आपके पौधा के अंतर्गत बताना है कि जो गतिशील पोषक तत्व कौन सा है, आपका फास्फोरस है, जस्ता है, गंधक है या बोरोन है। तो इसका जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो क्या हो जाता है, फास्फोरस है, वो आपके पौधे के अंतर्गत काफ़ी गतिशील पोषक तत्व होता है। लेकिन आपको ये चीज़ याद रखनी है फ्रेंड्स कि जो फास्फोरस है वो आपका पौधे के अंतर्गत गतिशील होता है और सोइल के अंतर्गत वो अगतिशील होता है। तो सोइल के अंतर्गत जो अगतिशील होते हैं तो वो कौन कौन से होते हैं, आपके जिंक और आपका फास्फोरस, ये आपके सोइल के अंतर्गत अगतिशील होते हैं। इसके अलावा अपन बात करें पौधे के अंतर्गत गतिशील होते हैं तो वो कौन कौन से होते हैं, एन पी के, है ना, N P K, M G M O, है ना, एम जी एम ओ, ये क्या होते हैं, आपके गतिशील होते हैं। अगर बात करें कि पौधे के अंतर्गत अगतिशील की बात की जाए तो कैल्शियम और बोरोन क्या है, आपके पौधे के अंतर्गत अगतिशील होते हैं। और मृदा के अंतर्गत बताई दिया फास्फोरस और बोरोन, सॉरी फास्फोरस और जिंक, वो आपके मृदा के अंतर्गत आपके अगतिशील रहते हैं। लेकिन अपने गतिशील पूछा तो वो कौन सा होता है, आपका फास्फोरस होता है। कई बार ऐसे पूछ लिया जाता है कि पौधों में गतिशील और मृदा के अंतर्गत अगतिशील पोषक तत्व है वो कौन सा है, तो वो भी आपका कौन सा हो जाता है, फास्फोरस हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें उनमें से पपीते की कौन सी किस्म विभिन्न स्त्रीलिंगी यानी कि गायनोडायोसियस नहीं है, तो गायनोडायोसियस कौन सी नहीं है, कुर्ग हनीड्यू नहीं है, पूसा मेजेस्टी नहीं है, पूसा डेलिसियस नहीं है, पूसा ड्वार्फ नहीं है। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो कौन सी हो जाती है, आपकी पूसा ड्वार्फ हो जाती है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, गाय के पशु भार की गणना के लिए कौन सा सूत्र अपनाते हैं? तो सेगर का सूत्र अपनाते हैं, यादव का सूत्र अपनाते हैं, अग्रवाल का सूत्र, या फिर आपका जो सुंदर सेन का सूत्र है वो अपनाया जाता है। तो आई होप आप सभी लोगों को पता ही होगा कि जो अगर गायों का भार की गणना की जाती है तो अपन कौन सा सूत्र अपनाते हैं, ये अग्रवाल का सूत्र अपनाते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे, केंट किस फसल की प्रसिद्ध किस्म है? तो गेहूं की है, जौ की है, बरसीम की है या जई की है? ये क्वेश्चन आपका शायद डब्ल्यू के अंतर्गत भी पूछा गया है, है ना, लेकिन ये पूछा गया है पहले भी एक और एग्जाम में पूछा गया है, मेरे को अभी याद नहीं आ रहा। तो अपन बात करेंगे जो कैंट किसकी किस्म है, तो ये आपकी जई की हो जाती है। काफ़ी बार पूछ लिया जाता है कि कैंट किसकी किस्म है, तो वो आपकी जई की हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। जैसे आपको ध्यान रखना है कि इसकी सीड रेट भी कितनी होती है, अस्सी से सौ के जी होती है। इसके अलावा जो आरडी वाली आती है वो सामान्यतः किसकी होती है, आपकी जौ की होती है। आरडी वाली जितनी भी आएगी लगभग लगभग आपकी आरडी की किससे हो जाती है, आपकी जौ की हो जाती है। और गेहूं की तो आपको आई होप पता ही होगा, है ना, तो इसकी तो बताने की आपको जरूरत भी नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, दुग्ध में लैक्टोमीटर का स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है, तो लैक्टोज की जो ग्रेविटी होती है वो कितनी होती है, 1.555 होती है, 1.777 होती है, 1.444 होती है, 1.666 होती है। तो इसका जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे कि जो आपके दूध के अंतर्गत लैक्टोज का स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है वो क्या होती है? वन पॉइंट सिक्स सिक्स होती है। ये क्वेश्चन आपका पहले भी कल भी रिपीट हो चुका है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें कि बकरी का औसतन गर्भकाल कितने दिन का होता है? तो बकरी का जो गर्भ का औसतन काल होता है वो कितना होता है? साठ से एक सौ अड़सठ दिन, एक सौ पचास से साठ दिन, एक सौ अड़तालीस से एक सौ पचास दिन, एक सौ अड़तालीस से एक सौ छप्पन दिन के लगभग होता है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो आपका क्या हो जाता है? एक सौ अड़तालीस से एक सौ पचास दिन के लगभग माना जाता है। अगर एग्जैक्ट बोला जाए तो वो आपका एक सौ इक्यावन दिन के लगभग भी होता है। कई बुकों के अंतर्गत एक सौ बावन दिन दिया गया है। लेकिन अगर बात करें कि 148 से आपका 150 किसका माना जाता है, भेड़ का होता है, और 150 से लेकर एक सौ बावन किसका होता है, आपका भेड़ का होता है। लेकिन ऐसे ऑप्शन देखने को मिले तो आपको बकरी का कितना करना है, क्योंकि आपका 150 से ज़्यादा, ये तो यहाँ पे छः दिन आगे ज़्यादा ऊपर चले गए, यहाँ पे तो ज़्यादा और भी ज़्यादा हो रहा है, इधर भी ज़्यादा हो रहा है, तो अपन अकॉर्डिंग टू ऑप्शन देखेंगे तो आपका एक सौ पचास दिन सही निकल के आएगा। तो एक सौ अड़तालीस से एक सौ पचास दिन वाला आपका ऑप्शन राइट माना जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। और यही ऑप्शन आपका जो यूनिवर्सिटी थी उसने भी सही माना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जो मैग्नीज तत्व की कमी से सर्वाधिक हानि उठाने वाली फसल सूचकांक है। तो मैग्नीज की जो कमी होती है तो उसका सूचकांक जो फसल है वो कौन सा है? आपका सरसों है, सूरजमुखी है, जई है या चुकंदर है? आई होप आप सभी लोगों को पता ही होगा कि जो मैग्नीज का सूचकांक पौधा होता है वो कौन सी हो जाती है? आपकी जई हो जाती है। तो जई से आपके दो क्वेश्चन आगे, कैंट किसकी वेराइटी है? जई की है। और जो जई है वो किसके सूचकांक के लिए यूज़ किया जाता है? मैग्नीज की तत्व की कमी से लिए लिया जाता है। इसके लिए सूरजमुखी आ जाता है आपके पास में। तो सूरजमुखी के अंतर्गत किसका इंडिकेटर प्लांट होता है ये आपको बताना है। चुकंदर है, चुकंदर के लिए अपन सोडियम का यूज़ करते हैं कि जो सोडियम के पोषक तत्वों की कमी होती है तो उसका क्या करते हैं आपके चुकंदर बताया जाता है। इसके अलावा बात करें सूरजमुखी, तो बोरोन की कमी को जो सूचकांक पौधा है तो वो क्या हो जाता है आपका सूरजमुखी हो जाता है। सरसों है, इस चीज़ का आपको बताना है कि सरसों किस किस होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि दूध को उतारने के लिए किस हार्मोन का प्रयोग किया जाता है। तो काफ़ी इजी सा क्वेश्चन है और काफ़ी बार अपन पहले भी रिपीट हो चुका है, तो आपको पता होगा जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन है उसका यूज़ अपन दूध उतारने के लिए करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है एफपीओ के अनुसार मार्मलेड में कुल घुलनशील यानी कि टीएसएस का रस होता है। तो आपके टीएसएस और रस कितना होगा? तो टीएसएस पैंसठ परसेंट और रस होगा पैंतालीस परसेंट, अड़सठ प्रतिशत जो आपका टीएसएस है वो होता है पैंतालीस प्रतिशत, जो आपका फल रस होता है वो होता है अड़सठ परसेंट, जो आपका टीएसएस होगा या रस जो फल रस होगा वो पचपन प्रतिशत होगा, जो T S S sixty five प्रतिशत या चालीस प्रतिशत आपका फल रस होता है। तो एफपीओ के अनुसार मार्मलेड के अंतर्गत कितना होगा? तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो आपका कौन सा हो जाता है, जो पैंसठ प्रतिशत क्या होता है आपका टीएसएस होता है, और जो पैंतालीस प्रतिशत होता है वो आपका फल रस मार्मलेड के अंतर्गत होता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को ऐसा लगे कि टाइम ज़्यादा खराब हो रहा है तो इस वीडियो को आप टू एक्स पे करके भी देख सकते हो, क्योंकि आप लोगों के पास में टाइम कम है। तो अपना मेन मोटिव है वो ये रहेगा कि अपने को कम टाइम के अंतर्गत अधिक से अधिक क्वेश्चन करने रहे। तो अगर वीडियो को अगर आप टू एक्स में करके देख लोगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपको अपना मेन मोटिव है वो है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपके क्वेश्चन कैसे भी सॉल्व होने चाहिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, भारत में बकरी की सबसे बड़ी और मेजेस्टी नस्ल कौन सी है? ये क्वेश्चन पहले भी रिपीट हो चुका है, आपको पता ही होगा वो कौन सी आपकी जमुनापारी है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, बकरी की जकराना नस्ल के दूध देने का समय कितने दिनों का होता है? तो 80 से 200 दिन, 150 से 160 दिन, 130 से 140 दिन, 170 से 180 दिन होता है। तो इसके राइट आंसर की बात करेंगे कि जो आपके 170 से 180 दिन है तो आपकी जो बकरी की नस्ल है जकराना, जो कि आपकी कहाँ पे पाई जाती है, जो मेवात क्षेत्र के अंतर्गत, मेवात क्षेत्र के अंतर्गत सर्वत्र पाई जाती है। तो उसका जो दूध काल होता है वो 170 से 180 दिन होता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका एक घन वर्ग यानी कि एक मीटर स्क्वायर पानी का आयतन कितना होगा? तो 10 लीटर होगा, 100 लीटर होगा, 1000 लीटर होगा या 10,000 लीटर पानी होता है। तो जब एक घन वर्ग मीटर की अपन बात करेंगे तो वो आपका कितना होता है? तो जब इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो कितना होता है, 1000 लीटर होता है। अगर एक सेंटीमीटर आ जाए तो वो कितने की बराबर होता है आपके, 1 लाख लीटर के बराबर होता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं, निम्न में से किस फलों में मूल वृंत का अधिक दोहन हुआ है? ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो शीतोष्ण फल हैं उनके मूल वृंतों का दोहन हुआ है, उपोष्ण कटिबंधीय फल है उनके मूल वृंतों का दोहन हुआ है, उष्ण कटिबंधीय फल है उसके जो आपके मूल वृंत है उनका दोहन हुआ है, या रोपण फसलें हैं उनका जो मूल वृंत है उनका दोहन हुआ है। तो राइट आंसर के अपन बात करें जो प्लांटेशन क्रॉप है तो जो रोपण फसलें हैं उनके जो मूल वृंतों का है अधिक दोहन हुआ है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे वर्मी कंपोस्ट में औसतन नाइट्रोजन मात्रा होती है। तो आई होप आप सभी लोगों को पता ही होगा कि इतनी छोटी मोटी चीज़ें सबको ही पता रहती है कि वर्मी कंपोस्ट के अंतर्गत ऑलमोस्ट जो आपकी एवरेज मानी जाए तो आपकी दो प्रतिशत क्या पाया जाता है, नाइट्रोजन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, अमोनिया सल्फेट उर्वरक में गंधक की मात्रा कितनी होती है? तो जो अमोनियम सल्फेट होती है तो अमोनियम सल्फेट के अंतर्गत जो गंधक होता है तो वो कितना होता है, तेईस पॉइंट सात प्रतिशत पाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे, मेथी जो ट्राइगोनेला के लिए उपयुक्त राइजोबियम स्पीसीज है, तो मेथी के लिए जो राइजोबियम स्पीसीज यूज़ की जाती है वो कौन सी ली जाती है? तो राइजोबियम ट्राइफोलाई, राइजोबियम मेलिलोटाई या राइजोबियम जपोनिकम या राइजोबियम फेजोलाई यूज़ में ली जाती है। तो आई होप आपको ये ट्रिक के माध्यम से भी बताई गई है। अगर ट्रिक वगैरह नहीं देखी तो आपने प्ले लिस्ट में जाके आप वहाँ से देख सकते हो कि जो राइजोबियम की जितनी भी स्पीसीज है उसको आप ट्रिक के माध्यम से कैसे याद कर सकते हैं। तो बात करें डायरेक्टली मेथी की, तो मेथी के अंतर्गत जो राइजोबियम की स्पीसीज यूज़ की जाती है वो राइजोबियम मेलिलोटाई यूज़ की जाती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, सनाए का कौन सा भाग औषधीय महत्व रखता है? तो फूल रखता है, जड़ें रखती है, फलियां रखती है या पत्तियां रहती है। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे, सामान्यतः आपको पता ही होगा कि जो सनाए का उपयोगी भाग होता है वो फलियां और जड़ दोनों ही होती है, यानी कि पत्ती और सॉरी पत्ती और फलियां दोनों ही उपयोगी रहती है। लेकिन अगर मुख्यतः पूछा जाए आपको कि दोनों अलग अलग ऑप्शन में आ जाए तो आपकी पत्तियां इसकी मुख्यतः यूज़ की जाती है। वैसे सामान्यतः अगर सनाए के यूज़ के लिए बात की जाए तो फली और और आपकी पत्तियां दोनों ही यूज़ की जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, आपका राइट आंसर निकल के आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, गद्दी बेड की दूसरा नाम क्या है? तो गद्दी बेड है उसका दूसरा नाम क्या है? भद्रावा है, या नील है, या बूसेर है, या बखरावल है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे, जो गद्दी बेड है उसका दूसरा नाम या अन्य नाम क्या है आपका? भद्रवाह है होता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, उनमें से मुख्य ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? तो जो मुख्य ग्रीन हाउस गैस है वो मीथेन है, नाइट्रस ऑक्साइड है, ओजोन है या कार्बन डाइऑक्साइड होती है। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे कि जो ग्रीन हाउस गैस के अंतर्गत जो मुख्यतः गैस मानी जाती है वो सी ओ टू होती है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ, सॉरी ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, पशुओं में थनैला रोग का कारण क्या है? तो प्रोटोजोआ से होता है, वायरस से होता है, बैक्टीरिया से होता है या मेटाबॉलिक एक्टिविटी के कारण होता है। तो इसके बात करेंगे कि जो थनैला रोग होता है वो आपके बैक्टीरिया के कारण होता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। इसके अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास में, प्याज में तुड़ाई सूचकांक है ना, तो वो कौन सा होता है आपका? तो बोल्टिंग होगा या डीस्केलिंग होगा, नेक फॉल होगा या मृदा में क्रैकिंग होगा। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे कि जो प्याज के अंतर्गत जो तुड़ाई सूचकांक होता है वो क्या होता है, नेक फॉल होता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। तो आपको पता होगा कि जैसे प्याज वगैरह है तो उसके ऊपर लीफ वगैरह होती है, तो प्याज नीचे सल्क के रूप में होता है, तो जैसे ऊपर लीफ वगैरह आती है तो वो क्या हो जाती है कि गिर जाती है नीचे, है ना, तो उसे नेक फॉल कहा जाता है। तो इसका मतलब क्या होता है कि ये मैच्योरिटी स्टेज शो करती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कंकर, कंकर नहीं है ये आपका कैंकर है ना, कैंकर है। तो इसको विशेष रूप से देख लेना एक बार। कैंकर किस फल की मुख्य समस्या है? तो आम की है, केले की है, नींबू की है या पपीता की है। तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा कि जो कैंकर बीमारी होती है वो आपकी सामान्यतः नींबू वर्गीय के अंतर्गत देखने को मिलती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, गाय के दूध के लिए सामान्य ताजा व मीठे दूध का पीएच क्या होता है? तो ये कुल मिला के बात ऐसे है कि आपका दूध का पीएच बताना है कि सामान्यतः दूध का पीएच कितना होता है। तो गाय के दूध का पीएच कितना होगा आपका? पाँच पॉइंट दो से पाँच पॉइंट चार होगा, छः पॉइंट सात से छः पॉइंट नौ होगा, छः पॉइंट चार से छः पॉइंट छः होगा या चार पॉइंट चार से चार पॉइंट छः होगा। तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा कि ऑलमोस्ट न्यूट्रल के पास में ही रहता है, लेकिन जो एग्जैक्ट बताई जाए तो आपके कितना रहता है, आपका छः पॉइंट पाँच से लेकर आपका छः पॉइंट सात के बीच में रहता है। तो लेकिन ऐसे कंडीशन के अंतर्गत अगर आपको क्वेश्चन के अंतर्गत आपको चयन करने का मौका मिले तो आपको कैसा ऑप्शन चयन करना है, तो वो करना है आपको छः पॉइंट चार से लेकर छः पॉइंट छः तक, क्योंकि यहाँ पे छः पॉइंट सात से ऊपर जा रहा है ना, छः पॉइंट सात से ऊपर जा रहा है, छः पॉइंट नौ तक नहीं जाता, तो छः पॉइंट सात मैक्सिमम हो गया, तो अपने को मिनिमम में ही रखना है, तो छः पॉइंट छः तक जा सकता है, तो छः पॉइंट चार से छः पॉइंट छः आपका सही हो जाएगा। यही आंसर आपका क्या है कि जो कोटा यूनिवर्सिटी है उसके द्वारा भी राइट माना गया था। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है आपका सही निकल के आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें, नीली रावी भैंस का जन्म स्थान कौन सा है? तो फिरोजपुर है, अंबाला है, पटियाला है या करनाल है? तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा कि जो नीली रावी भैंस है उसका उत्पत्ति स्थान जो फिरोजपुर है वो माना जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, भारत में औसतन वार्षिक वर्षा कितने एम एम होती है? तो भारत के वार्षिक वर्षा की बात की जाए तो वो क्या होती है आपकी ग्यारह सौ चौरानवे एम एम होती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, ग्रीष्मकालीन भिंडी की बीज दर की होती है, तो जो ग्रीष्मकालीन भिंडी होती है उसकी बीज दर कितनी होगी? पाँच से छः किलो हेक्टेयर, आठ से दस के जी हेक्टेयर, आठ अठारह से बाईस के जी हेक्टेयर, पच्चीस से सत्ताईस के जी हेक्टेयर। तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा कि जो ग्रीष्मकालीन भिंडी है या भिंडी के जो बीज दर है वो काफ़ी बार पूछी जाती है। तो ग्रीष्मकालीन भिंडी होगी वो आपकी ऑलमोस्ट पंद्रह से बीस के जी के लगभग यूज़ की जाती है। तो आपको ऑप्शन देखना है कि बीस के अंडर में कौन कौन सी आ रही है, तो आपके पास में ये भी कट हो गया, ये भी कट हो गया और यहाँ पच्चीस से अबाउ जा रही है, तो ये नहीं होगा। तो आपका क्या होगा कि पंद्रह से बीस के लगभग होती है, तो आपकी क्या हो जाएगी अठारह से बाईस राइट आंसर माना जाएगा। अगर यही पूछ ली जाएगी वर्षाकालीन के लिए, तो वर्षाकालीन के लिए आप क्या करोगे, आप करोगे दस से बारह के जी, है ना, दस से बारह के जी के लगभग जो यूज़ की जाती है वो क्या आपके वर्षा ऋतु के लिए और ग्रीष्मकालीन के लिए आपके पंद्रह से बीस के जी यूज़ की जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, नई ऊपरी पत्तियों में किनारे झुके और सिकुड़ जाते हैं, किस पोषक तत्व की कमी का दर्शाता है? तो पोटेशियम, कैल्शियम, बोरोन या जिंक। तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा कि जो ऊपर की पत्तियाँ है वो झुक जाती है और सिकुड़ जाती है, तो वो कौन से पोषक तत्वों की कमी के कारण होता है? वो आपका कैल्शियम की कमी के कारण होता है। और सामान्यतः आपको पता होगा कि जो ऊपर की जो पत्तियाँ होती है उसके अंतर्गत कैल्शियम और बोरोन की ही कमी पाई जाती है। तो कैल्शियम की कारण आपको ये सिम्टम्स है वो दिखाई देने को मिलेंगे। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें कि किसके द्वारा वायु वेग मापी का किया जाता है, तो जो वायु का वेग मापा जाता है वो किसके द्वारा मापा जाता है? विंड वैन के द्वारा, एनिमोमीटर, हाइग्रोमीटर, साइक्रोमीटर। तो आप सब लोगों बच्चों के मन के अंतर्गत एक ही कंफ्यूजन रहता है, विंड वैन और एनिमोमीटर।
तो जो विंड वेन होता है वो क्या करता है और एनिमोमीटर क्या करता है? तो कंफ्यूजन रहता है कौन वायु की वेग को मापता है और कौन दिशा को बताता है। तो अपन इसके राइट आंसर की अपन पहले सबसे पहले इसकी बात करेंगे। तो राइट आंसर क्या होता है आपका एनिमोमीटर। तो एनिमोमीटर के द्वारा आप स्पीड नापोगे। तो इसके अंतर्गत देखो एनिमोमीटर, मीटर आ रहा है ना, तो मीटर क्या करता है आपका स्पीड नापने का काम करता है। तो वेग नापने का काम क्या करेगा आपका एनिमोमीटर करेगा। और अब आपके पास में क्या बचता है विंड वेन। तो वेन हमेशा एक दिशा में चलेगी, या तो आगे चलेगी या पीछे चलेगी, दो ही दिशा में चलती है ना। तो ऐसे ही ध्यान रखना है आपको कि जो वायु की दिशा बताएगा तो वो आपका क्या बताएगा, विंड वेन बताएगा। और जो मीटर लगा होता है तो एनिमोमीटर क्या करता है, वो वायु के वेग को मापता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भैंस के शोषण गति प्रति मिनट क्या होती है? तो जो भैंस की शोषण गति होती है तो प्रति मिनट कितनी होती है आपकी? तीस से बत्तीस प्रति मिनट होती है, अठारह से बाईस प्रति मिनट होती है, या पंद्रह से सत्रह प्रति मिनट होती है, या पंद्रह से बीस प्रति मिनट होती है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे कि जो अठारह से बाईस है वो प्रति मिनट आपकी भैंस की शोषण दर होती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, एक भेड़ के समूह को कहते हैं। तो मतलब कुल मिला के बात ऐसे क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा है कि भेड़ के समूह को क्या कहते हैं। ये क्वेश्चन आपका तीन चार बार रिपीट हो गया। अब ऐसे क्वेश्चनों को तो अपन क्या ही टाइम खराब करें, आपको पता ही होगा कि जो फ्लोक होता है वो आपके जो भेड़ का समूह होता है उसे अपन कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास में, पशुओं में एंथ्रेक्स रोग का कारण क्या है? तो प्रोटोजोआ से होती है, बैक्टीरिया से होती है, वायरस से होती है, कृमि नाशक से या कृमियों के द्वारा होती है। तो आपको पता ही होगा कि जो आपका एंथ्रेक्स रोग है वो बैक्टीरिया के द्वारा ही होता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। और एंथ्रेक्स होता है किससे? तो जो आपका बेसिलस एंथ्रेसिस होता है उसके द्वारा आपका क्या होता है, जो एंथ्रेक्स बीमारी हो जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सी फसल को अम्लीय व क्षारीय परिस्थितियों में उगाया जा सकता है? तो अम्लीय और क्षारीय दोनों परिस्थितियों में उगाया जा सकता है। चावल को उगाया जा सकता है, गेहूं को, चुकंदर को या जौ को उगाया जा सकता है। जिसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे कि जो चावल है तो अम्लीय और क्षारीय दोनों परिस्थितियों में आसानी से उगाया जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, मक्के का उचित बीज दर रखनी चाहिए। तो मक्के की उचित बीज दर होती है वो कितनी होती है, दस से पंद्रह होती है, पंद्रह से बीस के जी होती है, चालीस से पचास के जी या चार से पाँच के जी होती है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे कि मक्के की जो उचित बीज दर होती है वो आपकी बीस से पच्चीस होती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। लेकिन आपको एक चीज़ और याद रखनी है कि अठारह से बीस, अगर संकुल की बात की जाए तो अठारह से बीस रखी जाती है और संकर की बात की जाए, है ना, संकर हाइब्रिड की बात की जाए तो बीस से पच्चीस रखी जाती है। और एकमात्र ऐसी क्रॉप है जिसकी हाइब्रिड की सीड रेट ज़्यादा होती है। सामान्यतः देखा होगा कि आपकी संकुल वैरायटी आती है उनकी सीड रेट ज़्यादा होती है और संकर की कम होती है, लेकिन इसके अंतर्गत आपको उल्टा देखने को मिलेगा। मक्का एक क्रॉप ऐसी है कि जो संकर के अंतर्गत अपन ज़्यादा सीड रेट लेते हैं और संकुल के अंतर्गत कम लेते हैं, क्योंकि संकर के अंतर्गत ही आपकी बीस से पच्चीस के जी हेक्टेयर यूज़ की जाती है और अठारह से बीस के लगभग आपकी जो सीड रेट ली जाती है वो आपके संकुल मक्का में ली जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, मांस वाली नस्लों का भेड़ों में गर्भकाल कितने दिन का होता है? तो जो मांस वाली भेड़ें होती है उसका गर्भकाल कितने दिन का होता है? तो डेढ़ सौ से एक सौ बावन दिन होता है, एक सौ चौवालीस से एक सौ सैंतालीस दिन, एक सौ पैंतालीस से एक सौ अड़तालीस दिन, एक सौ तैंतालीस से एक सौ पचास दिन होता है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो आई होप मैंने आपको पहले बताया था कि जो भेड़ों का जो गर्भकाल होगा तो ऑलमोस्ट कितना होता है, 150 दिन के लगभग लगाना है। तो अगर इससे दो दिन कम होते हैं वो भेड़ के होते हैं और इससे दो दिन प्लस कर देंगे तो वो आपके बकरी के हो जाएंगे। तो आपको एक सौ पचास के लगभग देखना है नियर बाई, तो कौन सा आ रहा है तो आपका तो एक सौ पचास से एक सौ बीस दिन, सॉरी एक सौ पचास से एक सौ बावन दिन क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। और यही आंसर आपका ए कोटा जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी कोटा है उसके द्वारा माना गया था। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। अब बात करेंगे कि कई विद्यार्थियों के मन के अंतर्गत ऐसे भी हो रहा होगा कि पहले तो आपने कम माना था, अब ज़्यादा वाला ले लिया आपने। अब बात करें यहाँ पे देखिए डेज देखिए ये कितना पीछे तक चला गया, एक सौ तिरपन दिन थोड़ी हो जाता है, इतना पीछे तक भी नहीं जाना अपने को। नियर बाई एक दिन पहले या दो दिन पहले या दो दिन ज़्यादा या दो दिन कम, बस इतना ही रहना, रखना है अपने को। तो अब इसके अंतर्गत देखोगे दो दिन ज़्यादा तक ही हो रहा है तो इसमें ज़्यादा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन यहाँ तक तो आप ज़्यादा ही डिफरेंस देखने को मिल रहा है। तो ऐसे क्वेश्चनों के अंतर्गत भी आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, तो अपने नियर बाई ज़्यादा चलना है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, पुष्पन की क्रिया एरोविंग संबंधित है। तो जो पुष्पन की क्रिया एरोविंग होती है वो किसमें होती है, आपके कपास में होती है, गेहूं में होती है, गन्ना में होती है, चुकंदर में होती है। तो आपको पता ही होगा जो एरोविंग की क्रिया होती है वो आपके गन्ने के अंतर्गत देखने को मिलती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बूंद बूंद सिंचाई का आविष्कार किसने किया था? तो जो आपके रोनाल्ड रोस है उसने किया था, डोनाल्ड ने किया था, माइकल ने किया था, सिमका ब्लास ने किया था। तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा कि जो बूंद बूंद सिंचाई थी तो उसका आविष्कार आपके सिमका ब्लास ने किया था। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें कि जर्सी गाय के दूध में लैक्टोज की मात्रा होती है तो चार पॉइंट तीस प्रतिशत, चार पॉइंट साठ प्रतिशत, चार पॉइंट अस्सी प्रतिशत, चार पॉइंट तिरानवे प्रतिशत होती है। तो राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो चार पॉइंट तीस प्रतिशत आपके जर्सी गाय के अंतर्गत लैक्टोज की परसेंटेज देखने को मिलती है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, आंवले का व्यापारिक स्तर पर प्रवर्धन किया जाता है। तो आंवले के अंतर्गत बडिंग के द्वारा किया जाता है, ग्राफ्टिंग के बीज के द्वारा, कलम के द्वारा किया जाता है। तो सामान्यतः आपको पता होगा कि जो आंवले के अंतर्गत जो प्रोपोगेशन किया जाता है वो किसके द्वारा किया जाता है, आपके बडिंग के द्वारा किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। और बडिंग के अंतर्गत भी पेज बडिंग आपकी यूज की जाती है और बेर के अंतर्गत रिंग बडिंग यूज की जाती है। तो इनका विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। चलिए बात करेंगे अभी हाल ही में राजस्थान सरकार के द्वारा कौन सा नया फल प्रदेश में लाया गया है। तो कीवी फ्रूट लाया गया था, ड्रैगन फ्रूट लाया गया है, पेंशन फल लाया गया है, तेंदू फल लाया गया था। तो आपको पता ही होगा कि जो अभी हाल ही के अंतर्गत जो नया फल लाया गया था तो वो आपका कौन सा था, ड्रैगन फ्रूट था। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें कि जो साहिवाल नस्ल है तो साहिवाल नस्ल के दूध गाय के दूध में कितना प्रतिशत वसा होता है? तो साहिवाल नस्ल है उसके दूध के अंतर्गत कितना वसा होगा? चार पॉइंट उनसठ परसेंट, चार पॉइंट पचपन परसेंट, छः पॉइंट बयालीस परसेंट, छः प्रतिशत या होती है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे कि जो आपका चार पॉइंट पचपन प्रतिशत होता है वो आपका क्या हो जाता है, गाय के दूध के अंतर्गत वसा प्रतिशत हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। और वो भी किसका, साहिवाल नस्ल के गाय के दूध का वसा प्रतिशत होगा वो कितना होगा, चार पॉइंट पचपन प्रतिशत हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास में, क्लोन क्या है? तो क्लोन किसे कहते हो? वंशानुगत, वंशानुगत एकरूपता होती है उसे क्लोन कहा जाता है। एक ही पौधे से लिया गया हो उसे क्लोन कहा जाता है। वनस्पति विधि के द्वारा तैयार किया गया है उसे क्लोन कहते हैं या उपरोक्त सभी। तो आपको पता ही होगा कि जो वंशानुगत एक रूप यानी कि एक ही जैसे होंगे डिटो, तो उसे भी अपन क्या कहते हैं, क्लोन कहते हैं। और एक ही पौधे से लिया गया वो भी क्या होता है, आपका क्लोन ही होता है। और वनस्पतिक विधि के द्वारा तैयार किया गया हो, चाहे लीफ हो, चाहे आपकी कटिंग बडिंग किसी के भी द्वारा तैयार किया गया हो, वो भी क्या होगा, आपका क्लोन होगा। यानी कि क्लोन कहते किसे हैं, जो आपका स्वरूप यानी कि एकदम एग्जैक्ट उसी का जैसा हो वो क्या होता है, आपका क्लोन हो जाता है। तो ये चार तीनों के तीनों ऑप्शन क्या करते हैं, आपके क्लोन की विशेषता बताते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, फल मक्खी व सफेद चूर्णी रोग निम्न में से किस फल की मुख्य समस्या है? तो जो फल मक्खी है वो किसमें देखने को मिलेगी और सफ़ेद चूर्णी रोग है, ये दोनों ही की दोनों रोग हैं, वो किसमें समस्या देखने को मिलती है, आपके अमरूद में, बेर में, अंगूर में या जामुन के अंतर्गत। तो फल मक्खी का अपन पहले भी जिक्र कर चुके हैं। तो फल मक्खी का जो सर्वाधिक प्रकोप है या जो सर्वाधिक नुकसान होती है वो बेर को पहुंचाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, सरदार निम्न में से किसकी किस्म है? तो सरदार आपकी स्ट्रॉबेरी की है, सेब की है, आपका यहाँ लीची ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पे अमरूद है, तो अमरूद की है। तो और राइट आंसर बताएंगे कि जो आपकी सरदार है वो किसकी वेराइटी है। तो आपको पता ही होगा कि जो अमरूद है उसकी ही वेराइटी है आपकी क्या, सरदार। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से दीर्घ दिवस और दीर्घ प्रकाशपी पादप कौन सा है? तो दीर्घ दिवस और प्रकाशपी पादप है वो कौन सा है? सोयाबीन है, मूंग है, ज्वार है या चुकंदर है? तो इसका जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो कौन सा हो जाता है, आपका चुकंदर हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, मिर्च में जो पत्ती मरोड़ वायरस किस के द्वारा फैलाया जाता है? यानी कुल मिला के बात ऐसी है कि जो लीफ कर्ल वायरस है वो आपके किसके द्वारा फैलता है? तो एफिड के द्वारा, जेसिड के द्वारा, जो सफ़ेद मक्खी जिसे कि व्हाइट फ्लाई कहा जाता है उसके द्वारा, या घाव व फोड़ों के द्वारा फैलता है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे, जो मिर्च के अंतर्गत जो लीफ कर्ल वायरस है वो आपके व्हाइट फ्लाई के द्वारा फैलता है। और व्हाइट फ्लाई का नाम क्या होता है, बेमेसाई टेबेसाई। तो इसका विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है कि बेमेसाई टेबेसाई के द्वारा ही आपका जो लीफ कर्ल वायरस है मिर्च के अंतर्गत वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट होता है, यह एक तरीके से वेक्टर का काम करता है। चलिए बात करें ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, बकरी की सॉरी बारबरी बकरी की यौनावस्था क्या होती है? तो यौवन उम्र होती है तो वो कौन सी होती है? तो यौन उम्र सात से आठ माह बाद में आ जाती है, नौ से दस माह बाद, या ग्यारह से बारह माह बाद, या तेरह से पंद्रह माह बाद में आ जाती है। तो जो यौवना उम्र होती है उसकी, तो वो कितनी होती है आपकी? ग्यारह से बारह माह मान सामान्यतः मानी जाती है आपकी बकरियों की भी, और वही बकरी बारबरी की होती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। तो आई होप फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। अपन ने थोड़ा स्पीड से किया, जल्दी के चक्कर में आप ऐसे मत सोचना कि वीडियो को ऐसे जल्दी जल्दी बना रहे हैं। अपना मेन मोटो ये रहता है कि आपको कम टाइम के अंतर्गत अधिक से अधिक जो क्वेश्चन है वो कैसे प्रोवाइड करवाया जाए, इस वजह से अपने को थोड़ी जल्दी करनी पड़ती है। बाकी आपकी एग्जाम हो जाने दो, फिर उसके बाद में अच्छे से डिस्क्राइब करते हुए अपन क्लास को कंटिन्यू रखेंगे और अच्छे से एक एक टॉपिकों को आपको अच्छे से क्लियर करवाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you friends.